Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि घुटनों में अगर दर्द हो रहा है तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो खानी चाहिए। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आपके घुटनों की ग्रीस कम हो गई है
तो आप उसे कैसे बढ़ा सकते हैं।
तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आपको घुटनों की ग्रीस जो है वो आ, कुछ हद तक आप कैसे बढ़ा सकते हो। तो सबसे पहले आपको ऐसे फूड्स खाने हैं जिससे कि synovial fluid यानी कि hyluronic acid जो है वो बढ़ सके।
synovial fluid बेसिकली दो जॉइंट्स के बीच में पाया जाने वाला एक फ्लूइड होता है।
है और यही हमारे घुटनों के बीच में ग्रीस का काम करता है। बेसिकली synovial fluid को बढ़ाने वाले कौन-कौन से फूड्स होते हैं जो आपको लेने चाहिए, तो इसके लिए आप नट्स ले सकते हैं। नट्स में आप आलमंड्स और वॉलनट्स ले सकते हैं। इसका आप दो से तीन आप डेली खा लें, जिससे कि क्या होगा, hyluronic acid यानी कि synovial fluid जो है वो बढ़ जाएगा। और इसके अलावा आप कम पम्पकिन सीड्स यानी कि कद्दू के जो बीज होते हैं वो आप ले सकते हैं। इसमें इससे भी हमारे शरीर में hyluronic acid जो है वो बढ़ता है। एंड ब्रोकली, ब्रोकली का इस्तेमाल कर सकते हो आप। नेक्स्ट हम बात करेंगे कोलेजन रिच फूड के बारे में। ऐसे फूड जो कोलेजन को बनाने में हेल्पफुल होते हैं। तो अब ये कोलेजन क्या होता है? कोलेजन एक ऐसा आ, हम बोल सकते हैं आ, है जो मसल के मांस को बना बरकरार रखता है, कार्टिलेजेस को आ, के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो कोलेजन जो है वो एक काइंड ऑफ बॉन्ड होता है जो कि ज़रूरी है मसल मास मांस के लिए, कार्टिलेजेस के लिए। तो इसके लिए आ, हमें कौन-कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, तो उसके लिए रेड और येलो वेजिटेबल्स आप खा सकते हो। इनको खाने से कोलेजन जो है वो हमारी बॉडी में बूस्ट होता है। इसके अलावा आप बेरीज़, जिसमें आप ब्लूबेरीज़ या स्ट्रॉबेरीज़ यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक गार्लिक यानी कि लहसुन जो है वो भी बहुत फ़ायदेमंद होता है कोलेजन को बनाने के लिए और घुटनों के लिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप कोलेजन यानी कि अपने घुटनों को तंदुरुस्त रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एंटी इन्फ्लामेटरी की। एंटी इन्फ्लामेटरी कुछ फूड्स हैं जो कि अगर घुटनों में दर्द हो रहा है या उसमें सूजन आ रही है तो आपको वो चीज़ें जो हैं वो लेनी चाहिए जिससे कि आपको हेल्प मिलेगी, इसको दर्द और सूजन से राहत मिलेगी। आप क्या कर सकते हैं, ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है।
इसके अलावा आप ब्रोकली का इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रोकली भी एंटी इन्फ्लामेटरी जो है वो एक सब्जी है। इसके अलावा आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हरी पत्तेदार सब्जियां खाने से एंटी इन्फ्लामेटरी जो है वो एक तरीके की प्रॉपर्टी आपको मिलेगी, जिसकी वजह से आपको दर्द और सूजन जो है वो कम हो जाएगी। के पपीता, ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है घुटनों में दर्द या सूजन से बचने के लिए। इसके अलावा पाइनएप्पल का आप यूज़ कर सकते हो। पाइनएप्पल जो है वो भी एक एंटी इन्फ्लामेटरी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कैल्शियम रिच फूड के बारे में, जो कि हमारी बॉडी के में स्पेशली बोन्स और जॉइंट्स को मजबूत रखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो इसमें आप कैल्शियम रिच फूड लेंगे, जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट्स, दूध या दूध से बने हुए पदार्थों का सेवन कर सकते हो। अगर आप एग्स पसंद करते हो तो आप उसमें एग्स भी इंक्लूड कर सकते हो। इसके अलावा आप मशरूम का सेवन कर सकते हैं और पालक, तो ये जो है वो गुड सोर्स ऑफ कैल्शियम होते हैं। तो इससे जो है वो आपकी हड्डियाँ और आपके जॉइंट्स जो है वो मजबूत होंगे और आपको घुटनों के दर्द से राहत मिलेगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कुछ कॉन्डीमेंट्स के बारे में, यानी कि जो नॉर्मल मसालों की बात कर लेते हैं जिनमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है। तो इसके इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं जिंजर की। जिंजर यानी कि अदरक की, जिसका आप सेवन कर सकते हो चाय में या फिर सब्जी में। तो इसके, इसमें जो है वो बहुत ही अच्छी एक एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी है, जो कि बहुत ज़रूरी है आपके घुटनों और आपके बॉडी के लिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं टर्मरिक यानी कि हल्दी की। तो आप टर्मरिक का यूज़ दूध में मिला के भी कर सकते हैं या आप खाने वाली चीज़ों में भी डाल सकते हैं। तो ये इसके अंदर भी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है, जो कि बहुत ज़रूरी है कि आप इसका सेवन करें। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मेथी के दानों की। तो मेथी के दाने जो हैं वो बहुत ही अच्छे जो है वो एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ रखते हैं। तो इसका सेवन जो है वो बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आप घुटनों के दर्द और भी बहुत सारी हमारी बॉडी में ये इन्फेक्शन से लड़ने में हेल्प करता है। तो ये भी एक ज़रूरी जो है वो आप अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हो। इसके अलावा मैं अब बात करती हूँ सिनेमन यानी कि दालचीनी की। तो इसका जो है वो तेल भी मिलता है, तो वो आप तेल को अपने घुटनों पे लगा सकते हो। इसके अलावा आप अपनी डाइट में इसको इंक्लूड कर सकते हो, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। इसके अलावा ग्रीन टी या फिर कोकोनट वाटर, ऐसी चीज़ें भी आपकी हेल्प करेंगी। तो आप ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है अपनी डाइट में इंक्लूड कर लें, तो जिससे कि आपको घुटनों के दर्द में काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। And thank you so much for watching my video.